अगर आप हमारे चैनल Kaushik G.S Academy पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए डेली सक्षमता परीक्षा का 100% सही एनालिसिस लेकर आ रहे हैं। तो चलिए देखते हैं कि आज के एग्जाम में क्या-क्या प्रश्न पूछा गया है। आज के एग्जाम का पहला प्रश्न था, भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए कम से कम कितनी आयु होनी चाहिए? तो कम से कम आयु 25 वर्ष होनी चाहिए, तभी आप भारत के प्रधानमंत्री बन सकते हैं। अगला प्रश्न पूछा गया आज के एग्जाम में, घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? तो घेंघा रोग आयोडीन की कमी से होता है। अगला जो प्रश्न पूछा गया वो देख लीजिए अपने स्क्रीन पे। कई प्रश्न तो कई शिफ्ट में रिपीट भी हो रहे हैं, इसलिए आपको एनालिसिस देखना काफी, कई प्रश्न तो कई शिफ्टों में रिपीट किया जा रहा है, इसलिए एनालिसिस आपके लिए काफी जरूरी है। कई प्रश्न तो कई शिफ्टों में बार-बार रिपीट किया जा रहा है। तो चलिए नेक्स्ट प्रश्न जो पूछा गया, दुनिया में पाए जाने वाला सबसे कठोरतम पदार्थ कौन सा है? तो वो कौन है? हीरा है। अगला जो प्रश्न पूछा गया आज के एग्जाम में, मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो मानव शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? फीमर है। एक बार मानव शरीर को भी आप देख के जाइएगा, ठीक है। मछली किसकी सहायता से सांस ले पाती है? तो मछली गलफड़ों की सहायता से सांस ले पाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? तो कौन थे? डॉक्टर बी आर अंबेडकर। कौन थे? Doctor B R Ambedkar. अगला जो प्रश्न पूछा गया आज के एग्जाम में, भारत ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय द्वारा की गई थी। अगला जो प्रश्न पूछा गया, घाना पक्षी विहार कहाँ पर स्थित है? तो घाना पक्षी विहार कहाँ पर स्थित है? राजस्थान में स्थित है। नेक्स्ट जो प्रश्न पूछा गया, हवा महल कहाँ स्थित है? हवा महल जयपुर में स्थित है। अगला जो प्रश्न पूछा गया, सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? तो वो है एन एच सेवन। कौन सा है? एन एच सेवन। नेक्स्ट प्रश्न था, चंद्रगुप्त मौर्य का साम्राज्य कितने प्रांतों में बटा हुआ है? तो चार प्रांतों में बटा हुआ है। अगला जो प्रश्न पूछा गया, मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? तो यकृत। कौन सी है? यकृत। भारत में सबसे पहली फिल्म कौन सी बनी? तो राजा हरिश्चंद्र। याद रखिए कौन सी बनी? राजा हरिश्चंद्र। अगला प्रश्न था, क्षेत्रफल की दृष्टि से, ये पिछले दिन भी पूछा गया था, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो सबसे छोटा राज्य कौन सा है? गोवा है। कौन सा है? गोवा। अगला जो प्रश्न पूछा गया, अगला जो प्रश्न पूछा गया आज के एग्जाम में वो है, बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? तो बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था 1969 में। कब किया गया था? 1969 में। अगला जो प्रश्न पूछा गया वो है, जालियांवाला बाग हत्याकांड किसने किया था? तो जालियांवाला बाग हत्याकांड में गोली चलाने का ऑर्डर किसने दिया था? तो जनरल रेजिनाल्ड डायर ने। कौन? जनरल रेजिनाल्ड डायर। अगला जो प्रश्न पूछा गया था वो देख लीजिए, कौन से देश की समुद्री सीमा सबसे बड़ी है? तो सबसे बड़ी समुद्री सीमा वाला देश है कौन? कनाडा। कौन सी है? कनाडा है। अगला जो प्रश्न पूछा गया आज के एग्जाम में, सशस्त्र सेना झंडा किस दिवस मनाया जाता है? तो सशस्त्र सेना झंडा दिवस 7 दिसंबर को क्या किया जाता है? मनाया जाता है। अगला जो प्रश्न पूछा गया आज के एग्जाम में वो देख लीजिए आप, सिकंदर ने भारत पर कब आक्रमण किया था? तो सिकंदर ने भारत पर कब? 326 ईस्वी में आक्रमण किया था। ये पिछले दिन भी पूछा गया था ये प्रश्न। अगला प्रश्न आज के एग्जाम में पूछा है, कटक किस नदी पर बसा हुआ है? तो कटक महानदी पर बसा हुआ है। किस नदी पर? महानदी पर। अगला जो प्रश्न पूछा गया आज के एग्जाम में वो देख लीजिए, शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? तो शांति निकेतन की स्थापना रविन्द्रनाथ टैगोर ने की थी। अगला जो प्रश्न पूछा गया वो है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी में की गई थी। कब? अठारह सौ पचासी मुंबई में की गई थी। अगला जो प्रश्न पूछा गया आज के एग्जाम में, अजंता गुफाओं की चित्रकारी किस धर्म से संबंधित है? तो अजंता गुफा की चित्रकारी बौद्ध धर्म से रिलेटेड है। अगला प्रश्न था, भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री श्रीमती सुचेता कृपलानी थी। कौन थी? जो उत्तर प्रदेश की मुख्यमंत्री थी। कौन थी? श्रीमती सुचेता कृपलानी। अगला जो प्रश्न पूछा गया देख लीजिए, किस संविधान संशोधन के द्वारा पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई? तो तिहत्तर में संविधान संशोधन के द्वारा पंचायती राज व्यवस्था लागू की गई। अगला जो प्रश्न पूछा गया, प्लासी का युद्ध कब लड़ा गया था? तो प्लासी का युद्ध जून सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में क्या हुआ था? लड़ा गया था। नेक्स्ट जो प्रश्न आया आज के एग्जाम में वो देख लीजिए, प्लासी का युद्ध तो सत्रह सौ सत्तावन में भारत पाकिस्तान सीमा रेखा को किस नाम से पुकारी जाती है? जिसे पुकारा जाता है रेड क्लिफ लाइन। क्या? रेड क्लिफ रेखा। अगला जो प्रश्न पूछा गया देख लीजिए, भगवान बुद्ध द्वारा देह त्याग की घटना क्या कहलाती है? जिसे कहा जाता है महापरिनिर्वाण। क्या कहलाता है? महापरिनिर्वाण। अगला जो प्रश्न पूछा गया वो देख लीजिए आप, कौन से देश की स्थल सीमा सर्वाधिक देशों के साथ लगती है? तो सबसे ज़्यादा स्थल सीमा चीन का सर्वाधिक देशों के साथ लगती है। अगला जो प्रश्न था वो देख लीजिए यहाँ पर, अर्थशास्त्र का नोबेल पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुआ? तो नोबेल पुरस्कार जो अर्थशास्त्र में दिया जाता है वो 1969 में शुरू हुआ। अगला प्रश्न था, गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? तो गुप्त वंश का संस्थापक श्री गुप्त था। कौन था? श्री गुप्त था। अगला जो प्रश्न पूछा गया, तुलबुल परियोजना किस नदी पर स्थित है? तो तुलबुल परियोजना झेलम नदी पर स्थित है। कई प्रश्न कई शिफ्ट में बार बार रिपीट हो रहे हैं, इसलिए आपको यह एनालिसिस देखना अति आवश्यक है। अगला प्रश्न था, रेडियम की खोज किसने की थी? तो रेडियम की खोज पियरे और मैरी क्यूरी ने की थी। अगला जो प्रश्न पूछा गया वो देख लीजिए आप, ओलंपिक खेलों में हॉकी को कब शामिल किया गया? तो हॉकी 1928 में शामिल किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहाँ है? तो ये है स्विट्जरलैंड में। कहाँ है? स्विट्जरलैंड में।
अगला जो प्रश्न आया हमारे पास बाद में वो देख लीजिए, गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? काफ़ी सिंपल प्रश्न पूछा गया था, सिद्धार्थ था। अगला प्रश्न है, भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? तो वो होता है राष्ट्रपति। कौन होता है? राष्ट्रपति। अगला जो प्रश्न आया आज के एग्जाम में, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होती है? तो विटामिन ए की कमी से होती है। पोंगल किस राज्य का त्यौहार है? तो पोंगल तमिलनाडु का त्यौहार है। अगला जो प्रश्न पूछा गया वो देख लीजिए, गिद्धा और भांगड़ा किस राज्य के लोक नृत्य है? तो ये पंजाब के लोक नृत्य हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन आया वो देख लीजिए, भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा किस नगर में आरंभ की गई थी? ये सबसे पहले कलकत्ता में आरंभ की गई थी। अगला प्रश्न था, भारत में रेल का आरंभ किस सन में हुआ? तो रेल अठारह सौ तिरपन में भारत में शुरुआत हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? स्क्वाड्रन लीडर राकेश शर्मा, जो सत्रह सौ चौरासी में अंतरिक्ष में गए थे। नेक्स्ट जो प्रश्न आया वो देख लीजिए, हजारा राम मंदिर किस विजयनगर शासक के काल में बना था? तो ये हजारा राम मंदिर कृष्णदेव राय ने बनवाया था। विजयनगर के सबसे महान शासक माना जाता है। अगला प्रश्न था, शहजादे के रूप में शाहजहां का क्या नाम था? तो खुर्रम। शाहजहां का क्या नाम था? बचपन का खुर्रम नाम था। अगला प्रश्न था, तुर्कों द्वारा प्रथम बार वास्तविक चाप का प्रयोग किस मकबरा में किया गया था? तो बलबन के मकबरा में किया गया था। अगला जो प्रश्न आया आज के एग्जाम में वो देख लीजिए, ऋग्वेद का छठा मंडल किस ऋषि को समर्पित है? तो छठा मंडल भारद्वाज ऋषि को समर्पित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आया था, पुनर्जन्म से संबंधित प्रथा का वर्णन किस उपनिषद में है? तो ये है बृहदारण्यक उपनिषद में। अगला जो प्रश्न आया वो देख लीजिए, कश्मीर स्थित मार्तंड मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो ललितादित्य मुक्तापीड ने कराया था। अगला जो प्रश्न आया आज के एग्जाम में वो था, ओनम किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो ओनम केरल का प्रसिद्ध त्यौहार है। दिल्ली भारत की राजधानी कब बनी? तो 1911 में दिल्ली भारत की राजधानी बनी। उससे पहले भारत की राजधानी कहाँ थी? तो कलकत्ता थी। ये भी पूछा जा सकता है अगले शिफ्ट में, देख लीजिएगा। सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो शुक्र है सबसे चमकीला ग्रह। पृथ्वी की जुड़वा ग्रह, भगनी ग्रह, ये सब इसी को कहा जाता है। नेक्स्ट देख लीजिए, सर्वप्रथम किस उपनिषद में ब्रह्मचर्य, गृहस्थ, वानप्रस्थ एवं संन्यास आदि आश्रमों का वर्णन हुआ है? तो ये हुआ है जबालो उपनिषद में। किसमें? जबालो उपनिषद में। अगला जो प्रश्न है, विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो 8 मई को मनाया जाता है। दिवस से भी डेली प्रश्न पूछे जा रहे हैं, एक बार आप देख के जाइएगा। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो 14 सितंबर को मनाया जाता है। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा हिंदी को राजभाषा घोषित किया गया? तो अनुच्छेद 343 के द्वारा राजभाषा घोषित किया गया। अगला प्रश्न था, ओलंपिक खेलों की एकल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाला भारतीय कौन है? तो ये भारतीय कौन थे? ये थे अभिनव बिंद्रा। कौन थे? अभिनव बिंद्रा। अगला प्रश्न था, सन 2016 में ओलंपिक खेल कहाँ हुए थे? रियो डी जेनेरो में। कहाँ हुआ? रियो डी जेनेरो में। अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो 10 दिसंबर को मनाया जाता है। अगला जो प्रश्न पूछा गया वो देख लीजिए, हरियाणा की कौन सी नस्ल की भैंस प्रसिद्ध है? तो मुर्रा काफ़ी फेमस है। प्रसिद्ध शीतला माता मंदिर कहाँ स्थित है? तो शीतला माता मंदिर गुड़गांव में स्थित है। अगला जो प्रश्न पूछा गया, विशाल हरियाणा पार्टी किसने बनाई थी? ये राव बीरेंद्र सिंह ने बनाई। अगला प्रश्न जो पूछा गया वो था, भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? तो सबसे जो पूर्वी राज्य है वही होगा, तो अरुणाचल प्रदेश। नेक्स्ट अगला था, इंसुलिन का प्रयोग किस बीमारी के उपचार में होता है? तो मधुमेह के उपचार में होता है। अगला जो प्रश्न पूछा गया वो था, बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो असम का। कौन सा विटामिन आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो विटामिन सी आंवला में प्रचुर मात्रा में मिलता है। अगला जो प्रश्न पूछा गया, भारत का प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो विलियम बेंटिक। कौन था? William Bentinck. अगला प्रश्न था, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो न्यूयॉर्क में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, देख लीजिए, संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव कौन थे? तो त्रिगवेली। कौन थे? त्रिगवेली। अगला है, इस समय संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने सदस्य हैं? तो एक सौ तिरानवे सदस्य देश है किसके? संयुक्त राष्ट्र संघ के। नेक्स्ट जो प्रश्न पूछा गया, संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के कितने देश सदस्य होते हैं? तो पंद्रह देश क्या होते हैं? सदस्य होते हैं, पाँच अस्थाई और दस अस्थाई। अगला जो प्रश्न पूछा गया आज के एग्जाम में, किस विटामिन की कमी से खून का रुकाव बंद नहीं होता? तो विटामिन के की कमी से खून का रुकाव बंद नहीं होता है। उसके बाद जो पूछा गया, ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई? तो ब्रह्म समाज की स्थापना राजा राम मोहन राय के द्वारा किया गया। अगला जो प्रश्न पूछा गया आज के एग्जाम में वो था, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो मूल शंकर। क्या था? मूल शंकर। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया वो देख लीजिए आप, वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? तो वास्को डी गामा पुर्तगाल का रहने वाला था। हवा महल कहाँ स्थित है? तो हवा महल कहाँ स्थित है? जयपुर में स्थित है। अगला जो प्रश्न पूछा गया, सिख धर्म का संस्थापक किस गुरु को माना जाता है? तो सिख धर्म का संस्थापक गुरु नानक देव को माना जाता है। अगला जो प्रश्न पूछा गया वो था, सिखों का प्रमुख त्यौहार कौन सा है? तो सिख का प्रमुख त्यौहार कौन सा है? बैसाखी। नेक्स्ट क्वेश्चन था, लौह पुरुष किस महापुरुष को कहा जाता है? लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल को कहा जाता है। तो इस तरह से आज के एग्जाम में जितने भी प्रश्न पूछा गया उसका हमने कंप्लीट एनालिसिस किया। और अगर हमारे पास और प्रश्न, अगर जितने भी शिक्षक एग्जाम देकर आए हमारे ग्रुप में कमेंट करते तो आपको हम और वीडियो लेकर आएंगे। और अगर आप हमारे चैनल से अभी तक नहीं जुड़े हैं तो आप जल्दी से जुड़ जाइए, क्योंकि डेली एनालिसिस आपके लिए हम काफ़ी मेहनत के बाद लेकर आ रहे हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद। वो देख लीजिए, प्रथम जैन संगति का आयोजन हुआ, तो प्रथम जैन संगति का आयोजन कहाँ हुआ? पाटलिपुत्र में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन था, बनियों का देश कहलाता है, तो बनियों का देश किसे कहा जाता है? ब्रिटेन को कहा जाता है। अगला जो प्रश्न पूछा गया, भारत ने पहला क्रिकेट विश्व कप जीता, तो सबको पता है उन्नीस सौ तिरासी में भारत ने पहला क्रिकेट का विश्व कप जीता। उसके अलावा अगला जो प्रश्न पूछा गया वो देख लीजिए, पौधे का भाग जो श्वसन क्रिया करता है वो कौन सा है? पत्ती है। कौन सा है? पत्ती।
अनुकूल राय का संबंध किस खेल से था? अनुकूल राय का संबंध किससे है? क्रिकेट से है। किससे है? क्रिकेट से है। अलग अलग शिफ्टों में पूछा गया है प्रश्न, कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? तो एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। अगला जो प्रश्न पूछा गया वो देख लीजिए, पुच्छल तारा जो छिहत्तर वर्ष बाद दिखाई देता है, ये क्या नाम है इसका? तो इसे हेली पुच्छल तारा या धूमकेतु कहते हैं। क्या कहते हैं? धूमकेतु कहते हैं। अगला जो प्रश्न आया, पुच्छल तारा जो छिहत्तर वर्ष बाद दिखाई देता है, इसे क्या कहते हैं? हेली पुच्छल तारा या धूमकेतु कहा जाता है। अगला जो प्रश्न था कि संवि, देख लीजिए यहाँ पर, निर्वाचन आयोग संविधान के किस भाग में है? तो भाग पंद्रह में है। अगला प्रश्न था, कील नहर कहाँ है? तो कील नहर कहाँ है? जर्मनी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो था वो देख लीजिए आप, स्वतंत्र भारत के पहले मंत्रिमंडल में जगजीवन राम को कौन सा विभाग दिया गया था? तो कृषि एवं श्रम विभाग दिया गया था। अगला है 10 डिग्री चैनल स्थित है। तो 10 डिग्री चैनल कहाँ स्थित है? तो देख लीजिए 10 डिग्री चैनल अंडमान और निकोबार के बीच में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, धर्म की स्वतंत्रता अधिकार कितना से कितना अनुच्छेद तक है? तो 25 से 28 अनुच्छेद तक धर्म की स्वतंत्रता से रिलेटेड है। अगला प्रश्न देख लीजिए यहाँ पर कि था, बिहार के कितने राज्यपाल राष्ट्रपति बने? तो एक जाकिर हुसैन और दूसरा रामनाथ कोविंद, दो क्या बने? राष्ट्रपति बने। अगला जो प्रश्न पूछा गया, पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है, यह सबसे पहले किसने बताया? तो कॉपरनिकस ने सबसे पहले बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, प्रकाश वर्ष का संबंध किससे है? तो खगोलीय दूरी से प्रकाश वर्ष का संबंध है। अगला जो प्रश्न पूछा गया, अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो राकेश शर्मा थे। अगला जो प्रश्न आया आज के एग्जाम में, प्रथम भारतीय उपग्रह कौन सा है? तो प्रथम भारतीय उपग्रह आर्यभट्ट है। कौन सा है? आर्यभट्ट, याद रखिएगा। पृथ्वी से दिखाई देने वाले सबसे चमकीला ग्रह शुक्र है। कई बार रिपीट हो रहा है बार बार ये प्रश्न, तो आप इसे भी ध्यान में रखिएगा। अगला जो प्रश्न आया आज के एग्जाम में, सूर्य से धरातल का तापमान कितना है? सूर्य के धरातल का तापमान 6000 डिग्री सेल्सियस है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? तो ग्राहम बेल ने। किसने किया था? ग्राहम बेल ने। अगला जो प्रश्न आया आज के एग्जाम में वो देख लीजिए, कुंडग्राम। अगला जो प्रश्न है, पैसा भेजने की मशीन सीडीएम का शब्द विस्तार क्या है? तो कैश डिपॉजिट मशीन। अगला प्रश्न था, बिहार का राजकीय वृक्ष कौन सा है? तो बिहार का राजकीय वृक्ष क्या है? पीपल है। क्या है? पीपल। अगला जो प्रश्न आया आज के एग्जाम में, दल बदल अधिनियम कब आया था? 1985 में आया। प्रकाश की गति कितना है? तो तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकेंड। ध्यान रखिएगा, ऑप्शन के हिसाब से था तीन लाख किलोमीटर प्रति सेकेंड। अगला जो प्रश्न है, प्रकाश संश्लेषण के दौरान उत्सर्जित ऑक्सीजन का स्रोत क्या है? तो जल है। क्या है? जल है। नेक्स्ट क्वेश्चन था, सेबी का फुल फॉर्म। तो सेबी का फुल फॉर्म क्या है? Security exchange board of India, security and exchange board of India. अगला प्रश्न था, कि तेल निर्यातक देशों का संगठन कौन सा है? तो वो ओपेक है। कौन सा है? ओपेक। अगला था आईएमएफ का मुख्यालय कहाँ है? तो आईएमएफ का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी है। कहाँ है? Washington DC. नेक्स्ट जो प्रश्न आया, किसी ग्रह के चारों ओर घूमने वाले पिंड को क्या कहते हैं? तो उपग्रह कहा जाता है। अगला जो प्रश्न था, आप देख लीजिए कि महारत्न कंपनी भेल का गठन कब हुआ था? तो उन्नीस में हुआ था। नेक्स्ट था, साधारण मानव में गुणसूत्रों की संख्या कितना है? तो 46 कितना है? 46। अगला जो प्रश्न पूछा गया, पासा का आकार कैसा होता है? तो घनाकार। पासा का आकार कैसा होता है? घनाकार होता है। वो देख लीजिए आप। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया, नमक सत्याग्रह में गांधी जी के साथ कितने लोग शामिल हुए थे? 79 अनुयायी क्या हुए? उनके सत्याग्रह में शामिल हुए। भाषा एवं लिपि में क्या संबंध है? तो सहजात संबंध नहीं होता है। सुभाष चंद्र बोस ने कौन सी नारा दिया था? तो हिंद तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा। और दिल्ली चलो का नारा किसने दिया था? सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। इस तरह से आज के एग्जाम में जितने भी प्रश्न पूछा गया उसका हमने कंप्लीट एनालिसिस किया। अगर आप हमारे पास और प्रश्न आता है तो हम आपके लिए और वीडियो लेकर आएंगे। तो अगर आप हमारे चैनल से नहीं जुड़े तो जुड़े। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।